om shanti. Good morning. 28 july 2022। मीठे मीठे बाबा की मीठी मीठी मुरली का मीठा मीठा मनन हम सब फरिश्ते मिलकर बाप दादा के साथ करते हैं। बाप दादा संदली पर बैठे हैं और हम सब फरिश्ते बाप दादा के सामने बैठे हैं। बाप दादा दृष्टि दे रहे हैं और बाबा ने अपना वरदानी हाथ मेरे मस्तक पर रखा और मुझे स्मृति का तिलक लगाया। फिर बाबा ने अपना हाथ मेरे सिर पर रखा और मुझे वरदान दिया, बच्चे बच्चे सर्व खजानों के मालिक भव, सर्व खजानों के मालिक भव। और सर्व खजानों के मालिक से पहले बाबा ने फिर एक वरदान दिया, स्वयं को परिवर्तन करने वाले भी भव। स्वयं का परिवर्तन करना है। बाबा बोले आज की मुरली से क्या शिक्षाएं ली? मीठे बाबा आज आपने हमें बहुत प्यारी प्यारी शिक्षाएं दी। आज तो आपने कहा थकना नहीं है, अथक भावना, अथक। और फिर बाबा आज आपने खान पान के बारे में बताया, प्रतिज्ञा भी याद दिलाई और कैसे ट्रस्टी बनकर चलना है, सब बातें याद दिलाई। बाबा आज आपने मीठे बच्चे में कहा कि तुम्हें पढ़ाई में कभी थकना नहीं है, अथक बनना है। अथक बनना अर्थात कर्मातीत अवस्था को पाना। संगम पर बाबा जो हमें पढ़ाई पढ़ा रहे हैं फिर नहीं पढ़ाएंगे, तो इसलिए एक भी दिन मुरली मिस नहीं करनी। जो भगवान स्वयं हमें पढ़ाने आते हैं तो मैं आत्मा उस पढ़ाई को कभी मिस ना करूं। एक बार सेंटर पर भगवान पढ़ाते हैं, फिर दोबारा मैं उसका मनन करूं, फिर एक बार अपने मुख से जोर जोर से बोलकर पढ़ूं, फिर एक दो बार मोबाइल पे सुन लूं, रिवाइज करूं, पांच बार तो हो ही जाती है और बड़े आराम से। तो हमें कभी थकना नहीं है, क्योंकि बाबा ने कहा अथक बनना है। जब बाबा की मुरली बार बार दिन में रिवाइज करेंगे, पढ़ेंगे, तो उससे नशा चढ़ता है, उससे थकावट दूर होती है, तो अथक बन जाते हैं। और फिर बाबा ने आज कहा जो अथक रहेगा ना वो कर्मातीत अवस्था को भी जल्दी पा लेगा। तो मैं आत्मा सारा दिन में मुरली कितनी बार पढ़ती हूं, कितनी बार सुनती हूं, और सेंटर पर जाकर एक बार तो जरूर सुनती हूं।
तो पढ़ाई कभी मिस नहीं करनी। संगम की पढ़ाई बहुत वैल्यूएबल है, बहुत वैल्यूएबल है, क्योंकि इसी पढ़ाई से तो 21 जन्मों की बादशाही मिलेगी हमें। फिर बाबा आज आपने प्रश्न में कहा कि तुम बच्चों ने अभी कौन सी प्रतिज्ञा की है और क्यों? प्रतिज्ञाएं तो बाबा ने बहुत कराई झंडे के नीचे, पर आज की प्रतिज्ञा के लिए बाबा ने कौन सी बताया? बाबा ने कहा तुमने प्रतिज्ञा की है कि किसी को भी दुख नहीं देंगे, सबको हम सुख का रास्ता बताएंगे। मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं, मैं किसी को दुख तो नहीं देती, संकल्पों में भी दुख नहीं देना, कोई वाइब्रेशन भी हमारे दुख के ना जाए। हमारा एक एक संकल्प हर आत्मा के प्रति सुख देने वाला हो, सबको सुख का रास्ता बताने वाला हो। मैं सारा दिन बच्चों को जो भी आत्मा मिलती है उसको सुख का रास्ता बताती हूं, और सुख का रास्ता क्या है? भगवान का परिचय देना। सबको भगवान के बारे में एक बार जरूर बताना है, क्योंकि भगवान का परिचय देने से वो आत्मा सुखी हो जाएगी, उसको सुख का भंडार मिल जाएगा। फिर बाबा आज आपने दूसरा प्रश्न भी पूछा कि किन बच्चों की पालना यज्ञ से होती है। बाबा आप कई बार कहते हो कि सारा सब चीज को यज्ञ समझो, बाबा का घर यज्ञ है, माउंट आबू तो है ही है, अब मधुबन तो यज्ञ है ही है, हैं, घर भी यज्ञ है, जहां कार्य करते हैं वो भी यज्ञ है। तो जितना मैं आत्मा ट्रस्टी बनकर चलूंगी, पूरा पूरा दिल से बिल्कुल सरेंडर होके चलूंगी कि सब कुछ बाबा का, बाबा का घर, बाबा के बच्चे, बाबा का काम, बाबा का कार्य, बाबा की गाड़ी, हर चीज बाबा की। फिर बाबा ने कहा घर में भी रहना है, धंधा दौरी भी करना है, लेकिन क्या ट्रस्टी बन के चलना है। तो जितना मैं ट्रस्टी बनकर चलूंगा तो फिर क्या लगेगा कि हम shiv baba के खजाने से खाते हैं, सब कुछ shiv baba का है। अब shiv baba ने कहा कि बच्चे अब ट्रस्टी बनकर संभालो इसको। आज बाबा ने खान पीन के लिए भी बहुत कहा कि योगनी के हाथ, घर में एक योगनी सबको योगी बना देगी। अगर एक योगी बनकर घर में भंडारे में भोजन बनाती है बाबा की याद में, आज तो बाबा ने कहा कि पांच स्वरूपों का अभ्यास चलता रहे।
उस समय बाप दादा की कमेंट्री लगा दो पांच सौ रुपयों वाली, जो बाबा ने बोला कि आदि में क्या थे, अनादि में क्या थे, सब वो चलता रहे और बुद्धि में भी चलता रहे और भोजन बनता रहे। तो वो पांच स्वरूप जब चलेंगे तो क्या रहेगा कि मैं आत्मा परम धाम में थी, फिर कहाँ आई? सतयुग में। ऐसे ऐसे सतयुग में मैं भोजन बना रही हूं। तो किसके लिए बना रही हूं? हैं? बाबा के बच्चों के लिए बना रही हूं। फिर मैं पूज्य स्वरूप में मेरी पूजा हो रही है, मेरे को ही भोग लगा रहे हैं सब। तो ऐसे चक्र चलाना है। फिर ब्राह्मण बन जाओ कि ब्रह्मा द्वारा हम अडॉप्ट हुए, ब्राह्मण बन के हमें क्या मिल रहा है? ब्रह्मा भोजन मिल रहा है। फिर फरिश्ता बन के उड़ जाओ और फिर आत्मा में। तो ये चक्र भी चलता रहे और किचन में भोजन भी बनता रहे। किचन के आगे लिख दो, भोले भंडारी, भोलेनाथ का भंडारा। हर चीज में, वो तो कहते हैं ना, पानी पे लिखो, हैं, एक बोतल में हेट लिखा और एक में लव लिखा। लव वाला पानी कितने दिन सही चला और उससे पीने से कितनी ताकत हुई। तो ऐसे हर चीज पे क्या पूरे किचन में लिख दो कि ये क्या बहुत प्यारी प्यारी चीजें हैं, भगवान की किरणें इस पर पड़ रही हैं। हर चीज बहुत अच्छी शक्तिशाली हो जाएगी। तो भोजन बड़े प्यार से बाबा की याद में बनाकर और बाबा की याद से ही खाना है, कोई भी अपवित्र भोजन नहीं खाना। अब हम बच्चों को कौन मिला? बाबा मिला, बाप मिला, भगवान मिला। तो फिर अनुभव होता है ना कि क्या, कि मैं कांटे से फूल बन रहा हूं, हमें बाबा कांटों से फूल बनाने आया है, तो मैं आत्मा कांटों से फूल बन गई हूं। जो मैं पहले औरों को भी कांटे चुभाती थी, खुद को भी कांटे लगते थे, लेकिन ना मैं औरों को कांटे चुभाती हूं ना मुझे लगते हैं, मैं तो फूल बन गई हूं। और बाबा इस समय क्या सुनाते हैं? महावाक्य सुनाते हैं हमें। और वो महावाक्य कौन सुना रहे हैं? ये सुनाने वाला ऊंच ते ऊंच बाप है ना, क्योंकि shiv baba की हर एक बात महान है, क्योंकि वो महान सुख का सागर है, महान ज्ञान का सागर है, महान शांति का सागर है। तो बच्चे अच्छी रीति समझ चुके हैं। अब बाबा ने कहा बच्चे अब अच्छी रीति समझ चुके हैं, तो मैं क्या सुन रही हूं? महान shiv baba से महान वाह वाक्य सुन रही हूं। पहले तो हर बात में क्या होता था, कांटे लगते थे। अब क्या हो रहा है? अब बाबा मुझे ज्ञान अमृत पिला रहा है।
पहले तो क्या हर कर्म इंद्रिय से एक दो को दुख देते थे, लेकिन अब, अब मुझ आत्मा को, हर एक आत्मा को सुख देना है, हर कर्म इंद्रिय से सुख देना है। अगर मैं आंखों से देखूं तो क्या देखूं? सामने वाली आत्मा चमक रही है। मुख से बोलूं तो कितना अच्छा बोलूं कि सामने वाली आत्मा कितनी अच्छी है, भगवान का बच्चा है। कानों से सुनूं तो अच्छी अच्छी बातें सुनूं। बाबा ने कहा अभी तुम बच्चे जानते हो कि जो बेहद का बाबा है ना, shiv baba, कैसे आशीर्वाद व कृपा करते हैं। ऐसे कभी नहीं कहते कि आयुष्मान भव चिरंजीव हो। बाबा की कृपा क्या है? बाबा ने आकर हम बच्चों को राजयोग सिखाया, ज्ञान की शिक्षा दी, ये है हमारे ऊपर कृपा। कहां हम कितने अनपढ़ थे, किस चीज से? बाबा के ज्ञान से। कितनी बुद्धि हमारी भ्रष्ट थी, कितने हम कांटे बने हुए थे, जो स्वयं भगवान ने आकर हमें राजयोग की शिक्षा दी और उस शिक्षा को हमने अपने अंदर धारण किया, जिससे हम क्या बने? कांटों से फूल बन गए। हमारी दृष्टि वृत्ति कितनी परिवर्तन हो गई। बाबा ने आज शांति के लिए भी कितना समझाया कि सबको शांति चाहिए। अब शांति तो आत्मा को चाहिए ना। बाबा ने कहा नाक कान आदि को शांति नहीं चाहिए, शांत स्वरूप मैं आत्मा हूं। मैं आत्मा परम धाम में शांति धाम में रहती थी, कितनी शांत थी, और फिर अब मैं यहां आके नीचे पाठ बजाते बजाते कितनी अशांत होगी। अब बाबा फिर से बता रहा कि बच्चे तुम शांत स्वरूप आत्मा हो, तुम्हारा स्वधर्म ही शांत है, क्योंकि इस आत्मा में ही सारा खेल भरा हुआ है। फिर आज बाबा ने कहा जो कमाई में ना कभी भी उबासी व झुटके नहीं आने चाहिए। दुनिया में भी जब दिवाली पे या किसी त्योहार पे जब दुकानदार दिन रात मेहनत करते हैं, नींद फिट जाती है क्योंकि कमाई होती है ना, तो ऐसे इस समय संगम पर मैं आत्मा बाबा के साथ कितनी कमाई कर रही हूं। मैं बाबा की पढ़ाई पढ़ रही हूं, बाबा जो मुझे ज्ञान दे रहे हैं मैं उसको अपने अंदर धारण कर रही हूं। बाबा ने कहा किसको उबासी आती है? जिसकी धारणा कच्ची है, नॉलेज की वैल्यू का पता नहीं है, उसको सुस्ती आती है, उबासी आती है। बाबा ने कहा बाप की याद में बैठने से भी बहुत कमाई होती है, इसमें थकना नहीं है। विवेक कहता तुमको अथक जरूर बनना है। बाबा ने कहा पुरुषार्थ करते करते ना अथक भी बन जाएंगे, अर्थात कर्मातीत अवस्था को भी पालेंगे। आज बाबा ने कहा मेरा भी ना ड्रामा में पार्ट नूंदा हुआ है, ऐसे नहीं जो चाहूं मैं कर सकता हूं। shiv baba का भी पार्ट नूंदा हुआ है, क्योंकि संगम पर shiv baba आकर हमें ज्ञान अमृत पिलाते हैं, हमें सारी चीज की नॉलेज देते हैं, क्योंकि उनका पार्ट इसी समय का। फिर बाबा बाद में फिर चले जाएंगे, परम धाम में बैठेंगे।
अब बाबा को भी पता है कि बच्चों की पालना कैसे करनी है, और बच्चों की पालना बाबा करते हैं ज्ञान और योग से। अब उस ज्ञान और योग को मैं कितना अमल में लाती हूँ, जो बाबा ने मुझे ज्ञान दिया है मैं उस ज्ञान पर कितना चलती हूँ, जो बाबा ने मुझे योग सिखाया है मैं उस योग के जरिए अपने आप को कितना शक्तिशाली बना रही हूँ, मैं अपने कितने विकर्म भस्म कर रही हूँ एक बाबा की याद में बैठ के। फिर आज बाबा ने कहा कि मूल बात है। अब मूल बात क्या बताई? बाबा ने कहा मूल बात है अपने बाप और घर को याद करना। सबको यही कहो, हे आत्माएं अब घर जाना है, तुम आत्माओं को ले जाना, ले जाना है। कौन ले जा रहे हैं? shiv baba ले आ, लेने के लिए आए हैं। तो बाबा ने कहा शरीर तो सबके खत्म हो जाएंगे, आत्मा के नाते सब भाई भाई हैं और ब्रदर्स हैं, फिर शरीर के नाते क्या हो गए? भाई बहन। हम shiv baba की संतान, सब आत्माएं भाई भाई, और जब शरीर में आए तो क्या बन गए? भाई बहन हो गए। बहुत मीठी मीठी बातें हैं बाबा ने कहा। बाबा ने कहा तुम यहाँ हॉस्टल में बैठे हो, तुम यहाँ के रहवासी हो। हॉस्टल में इसलिए रखते हैं कि बाहर का खराब संग ना लगे। कई माँ बाप के बच्चे बिगड़ने होते हैं ना, तो उनको क्या करते हैं, वो हॉस्टल में भेज देते हैं कुछ दिन के लिए। वो उनको हॉस्टल में भेज के कि वहाँ का वातावरण अच्छा है, हैं, वहाँ कोई संग खराब नहीं होगा, सब ध्यान रखेंगे। तो ऐसे बाबा ने कहा ये भी हॉस्टल है क्या, मधुबन में रहना या और भी कई जगह हॉस्टल बनाए हुए हैं ब्रह्मा कुमार कुमारी के, वहाँ रह के उनका संग अच्छा हो जाता तो फिर वो भी अच्छी संगत में रह के क्या बनते हैं, अच्छे से देवता बन जाते हैं। फिर आज बाबा ने कहा खाने के लिए तो परकाई का, बाबा ने कहा बनाने वाले पांच सात ऐसे योगी बच्चे हों जो याद में रहकर भोजन बनाएं, इससे तुम्हारी अवस्था बहुत अच्छी हो जाएगी, योग में बहुत मदद मिलेगी। बाबा कमाल का है। जब बाबा का परिचय मिला 99 में, और पहली बार दीदी मुझे मधुबन ले गई, और मधुबन में जाते ही ऐसा संयोग हुआ कि मुझे बड़े भंडारे में सेवा मिल गई, और आज तक बाबा सेवा में बड़े भंडारे में ही भेज देता है, भोजन बनाने की सेवा। शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, लाख लाख शुक्रिया। फिर बाबा ने आज कहा वरदान में सर्व खजानों के मालिक भव। अब सर्व खजानों के मालिक बनना तो क्या करना पड़ेगा? बाबा तो वरदान दे रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा पुरुषार्थ करना पड़ेगा। बाबा ने कहा स्वयं परिवर्तन द्वारा विश्व परिवर्तन के निमित्त बनने वाले सर्व खजानों के मालिक बनो। अब मुझे विश्व परिवर्तन या किसी और को परिवर्तन करना नहीं है, सबसे पहले मुझे अपने आप का परिवर्तन करना है। क्योंकि बाबा का एक स्लोगन है ना कि बदला ना लो, बदल कर दिखाओ। मुझे बदला नहीं लेना, मुझे खुद को बदल कर दिखाना है।
क्योंकि मैं खुद को परिवर्तन करूंगी तो विश्व परिवर्तन हो जाएगा। हर आत्मा ये सोचे कि मुझे बदलना है, मुझे सही रास्ते पे चलना है, मुझे फूल बनना है। जब हर आत्मा ये सोचेगी तो अपने आप विश्व का परिवर्तन हो जाएगा। तो मैं किसी और को कुछ ना कहूं, मुझे बदलना है। बाबा ने कहा कई बच्चे सोचते हैं ये ठीक हो तो मैं ठीक हो जाऊं, ये सिस्टम ठीक हो तो मैं ठीक रहूं। कि कई बच्चे क्या सोचते हैं कि सामने वाली आत्मा ठीक हो जाए, ये कार्य ठीक हो जाए, ये जो सिस्टम बना हुआ है ये ठीक हो जाए तो मैं अपने आप ठीक हो जाऊंगा। बाबा ने कहा क्रोध करने वाले को शीतल कर दो तो मैं शीतल हो जाऊं। भाई वो सामने वाला क्रोध कर रहा है और वो ठंडा हो जाए तो मैं ठीक रहूंगा, नहीं तो मुझे भी क्रोध आ जाएगा। इसका मतलब मेरे अंदर कहीं ना कहीं क्रोध है, जब ही तो आया। इसका मतलब मैं अभी तक शीतल नहीं हुआ। किसी को बदलने की जरूरत नहीं है, सिर्फ मुझे अपने आप को बदलना है। फिर बाबा ने कहा इस खिटपिट करने वाले को किनारे कर दो तो सेंटर ठीक हो जाए, यह सोचना भी रॉन्ग है कि ये सेंटर में शोर शराबा करता है, इस आत्मा को कहीं और भेज दो, इसको दूसरों को बदलने में लगे हुए। नहीं, बाबा बार बार कहता है कि बच्चे अपने को बदलो, मैं बदलूंगा तो जग बदलेगा। स्वयं पहले स्वयं को बदलो तो विश्व बदल जाएगा। तो मैं आत्मा अपने आप को चेक करूं कि मेरे अंदर कहां कहां कमी है, मुझे ठीक करनी है। तो बाबा ने कहा इसके लिए सर्व खजानों के मालिक बन, समय प्रमाण खजानों को कार्य में लगाओ। खजाने से भरपूर रहना, लेकिन कौन सा खजाना कब लगाना है, किस समय पर लगाना है, कौन सी शक्ति किस समय यूज करनी है, उसका भी पूरा पूरा ज्ञान होना चाहिए। अभी मुझे सहन शक्ति की जरूरत है, मुझे सहन करना है, सामने वाली कुछ आत्मा बोल रही है और मैं किसी और शक्ति को यूज करूंगा तो फिर नहीं। जिस शक्ति की जब जरूरत हो उस समय वो शक्ति आ जाए तो इसका मतलब मेरे अंदर सारी शक्तियां हैं। फिर बाबा आज आपने स्लोगन में कहा सर्व शक्तियों की लाइट माइट साथ रहे तो माया दूर से ही भाग जाएगी। कल भी बाबा ने क्या कहा, परमात्म झोली में, गोद में बैठे रहो, झोली का अनुभव करते रहेंगे तो क्या होगा, तो माया नहीं आएगी। और आज बाबा क्या कह रहे हैं, सर्व शक्तियों की लाइट सदा साथ रहे तो माया दूर से ही भाग जाएगी। सर्वशक्तिवान shiv baba, shiv baba की किरणों के नीचे बैठा हूं, shiv baba की सारे गुण और सारी शक्तियां मुझ में आ रही हैं, बस मैं बाबा की छत्र छाया में हूं तो माया आएगी नहीं।
om shanti. अब हम सब फरिश्ते उड़ चले विश्व ग्लोब पर। बाप दादा की किरणें मुझ पर आ रही हैं और मुझसे सारे विश्व की आत्माओं पर जा रही हैं, प्रकृति पर, पांचों तत्वों पर, सब पर, ग्रहों पर, नक्षत्रों पर, सब पर बाबा की सुख शांति, आनंद, प्रेम और पवित्रता की किरणें जा रही हैं। सारा विश्व सुख शांति से भरपूर, पवित्रता से भरपूर होता जा रहा है। मैं फरिश्ता बाबा के साथ सूक्ष्म वतन में, बाबा मुझे दृष्टि दे रहे हैं और वरदान दे रहे हैं, और मैं फरिश्ता बाबा के साथ वरदान और दृष्टि लेकर वापस इस देह रूपी मंदिर में हूँ, बाबा की छत्र छाया के नीचे हूँ। सारा दिन बाबा की छत्र छाया के नीचे रहकर हर कार्य कर रही हूँ। om shanti, om shanti. शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, सब आत्माओं का शुक्रिया।